Hi everyone, welcome back to my channel, my name is Anil और इस वीडियो के नदर हम एक basic topic डिस्कूस करने वाला है React और React Native की वीच में difference क्या होता है ठीक है, वैसे तो बहुत से लोगों को पता होगा बट मैं भी React Native की वीडियो बनाना शुरू कर रहा था तो कुछ लोगों ने पूचा कि या difference क्या होता है So, वो मुझे लिए एक वीडियो बना देनी चीए इसके लिए ठीक है, पहली बात, React और React Native दोनों भी Facebook ने बनाया होए ठीक एक चीज़ ध्यान रखेगा अब एक difference इस slide के अंदर आपको difference सो clear होड़ागा बढ़ आगे वाली slides के अंदर में कुछ और भी difference और detail में चीज़ें बताऊंगा ठीक है React होता है web development के लिए use में अब React Native होता है mobile development के लिए use में आप ये चीज़ ध्यान रखेगा React होती हो एक simple एक library होती है इस library को आप कहीं भी यूज़ कर सकते हो किसी भी framework में यूज़ कर सकते हो even आप चाहो तो React को Angular के अंदर भी यूज़ कर सकते हो ठीक है अब आती है बात React Native ही ये basically एक framework होता है ठीक है और ये framework है ये अपने आपके अंदर React भी यूज़ करता है ठीक है और basically framework है तो आप ये कह सकते हो कि इसका structure थोड़ा सा complex है as compared to React अब थोड़ी से कुछ और information देख लेते हैं जो React Native की website ये वाली है और React की ये वाली आप देख सकते हो ये तो normal बात है बट इन दोनों के version के अंदर बहुत बरा difference है रियक्ट का जो current version 16.13.1 है यानि कि ये बहुत पुरानी है as compared to React Native और React Native का 0.6, 2.0 तो बोलेगों अच्छा तो क्या मतलब अभी React का first version मन की version 1 भी नहीं आया है येस, technically अभी इसका one version भी नहीं आया है लेकिन एक चीज़ मैं आपको बताएता हूँ तो React के अंदर, इन्होंने क्या करा था React की React 15 तक इन्होंने 0.15 ऐसे करके रिलीज करा था, बाद में रिलीज कर दिया तो हो सकता है कि React Native के साथ भी ऐसे ही करें एक दम से डायक्ली 16 या 17 या 18 रिलीज कर दिया, तो कोई हरानी वाली बात नहीं होगी ठीक है, so कुछ और चीज़ है और react native कुछ application जो आप maybe use भी करते हो तो आपको पता नहीं होगा Instagram, chances हैं कि आप 90% use करते हो तो ये react native के अंदर बने हुए है ठीक है, और facebook ads manager ये facebook वाली जो current application है वो नहीं जो chat के लिए हम use करते है एक ad manager होती है, वो react native के अंदर बने हुए है Bloomberg एक बहुत बड़ी news agency है इसकी Airbnb, hotel management के लिए ठीक है, hotel management के लिए होटल management के लिए होटल मेनेजमेंट के लिए होटल काई सकती है actually hotel management नहीं है, ये application mantra, ये shopping website है Uber Eats, जहांसे आप खानावान और करते हो Uber Eats और तो बहुत ही famous app और Instagram और mantra पी, ये तो I hope आपने use करी होगी कभी ने कभी, so ये आप पता नहीं होगा, बट reactative के लिए होगी, तो इतना powerful app, आप कुछ भी develop कर सकते हो, आप पता भी नहीं चलेगा कि वो native application है बात कर रहा हूँ, web apps की, new times और Facebook, अचा फेस्बूक इसके अंदर purely react.js नहीं बने होगी, कुछ parts बना होगा इसका ठीक है, तो purely react.js में नहीं बने होगी, THAN Academy WhatsApp, WhatsApp की जो application ये बात नहीं कर रहा हूँ मैं फिर आपको बताना हो कि सारी सिर्फ web app है ये सारी की सारी इसके अंदर बने होया सो ये थे react और react नहीं नहीं कुछ difference और थोड़ इस information, कुछ query होगा आपकी तो मुझे comment box में पूछ सकते हो चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलेगा और वीडियो को लाइक करना, कुछ question हो तो मेरे से वी पूछ सकते हो, bye bye take care